अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? Welcome to my channel cookingwithaasma। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी ठीक ठाक होंगे। तो चलें शुरू करते हैं अपनी आज की रेसिपी। आज मैं बनाने जा रही हूँ aloo ki bhujia और उसके लिए हम सबसे पहले अपना पैन जो है रख लेते हैं स्टोव पे। स्टोव मैंने ऑन कर दिया था और अब पैन ऊपर रख देते हैं, पैन ताकि थोड़ा सा हीट अप हो जाए और फिर हम उसमें डालेंगे ऑयल। Cooking ऑयल मैं यूज़ कर रही हूँ, ठीक है। और cooking ऑयल cooking ऑयल जो है वो आप वन फोर्थ कप जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्योंकि मैं दो आलू ऑलमोस्ट बना रही हूँ और ये जब तक ऑयल गर्म होता है तब तक हम जो है वेट करते हैं ताकि ऑयल अच्छी तरह गर्म हो जाए। और जब तो जब तक ऑयल गर्म होता है मैं कुछ प्याज जो है वो चॉप कर लेती हूँ। तो और uk में रहते हुए जो लोग रहते हैं उनको पता होगा कि ये जो स्टोव हैं ये आहिस्ता आहिस्ता हीट पकड़ते हैं और जब ये हीट हो जाते हैं फुल तो फिर ये बहुत ही ज़्यादा हीट अप हो जाते हैं। खैर मैंने इसको जो है वो फाइव सिक्स मीडियम हीट पे रखा था तो ये आराम आराम से ऑयल जो है हीट अप हो रहा था। तो उसके साथ साथ ही फिर मैंने प्याज चॉप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि कौन कौन uk से है। और भाई मैं ये भी बताना चाह रही थी कि इन स्टोव पे जो रोटी बनाना बहुत ही मुश्किल होता है, लाइक मुझसे तो बहुत ही मुश्किल बनती है, शायद कोई बना लेता हो तो प्लीज़ मुझे बता दीजिएगा कि क्या टेक्निक है उस। अब जी ऐड कर देते हैं प्याज, तो हम प्याज मैंने ऐड कर दिया था और इसको जो है हम Sauté कर लेंगे कुछ थ्री टू फाइव मिनट, ठीक है, ताकि अच्छी तरह जो है वो लाइट ब्राउन सा कलर आ जाए। uk में दो तरह के प्याज मिलते हैं, लाइक एक रेड होता है और एक वाइट होता है। तो वाइट जो है वो ज़्यादातर हांडी वगैरह में यूज़ होता है, सालन वगैरह में, और जो रेड होता है वो सैलड्स में यूज़ होता है। और जब तक प्याज Sauté हो जाए आपका तब तक जो है वो आप लहसुन अदरक का पेस्ट बना लें, अगर बनाने हैं तो। मेरे पास तो शान का पड़ा हुआ था तो मैं वही डाल रही थी। लहसुन अदरक का पेस्ट मैंने लिया हुआ है उनका, तो ये मैंने वन एंड हाफ टी स्पून जो है वो लहसुन अदरक का पेस्ट डाल दिया था। और फिर हम जो है इनको मिक्स करेंगे बहुत ही अच्छी तरह से ताकि ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाए और Sauté हो जाए। और काफ़ी अच्छा सा कलर आ गया था, लाइट ब्राउन सा। एंड इसको आपने अच्छी तरह मिक्स करना है पूरी हांडी में और इसको वन टू टू मिनट जो है वो आप पका लें बस। तक एक से दो मिनट तक हमने लहसुन अदरक को अच्छी तरह पका लेना प्याज के साथ। और और फिर हमारा जो है ये थोड़ा सा जो है ये लाइट ब्राउन हो जाएगा और थोड़ा सा ये देखें जैसे मैं आपको जूम करके दिखा रही हूँ, ऐसा कलर हो आ जाए आपका तो फिर जो है आपने इसमें आलू डाल देने हैं। जितने भी मैंने तो दो आलू काटे थे और क्यूब्स की शेप में काट लें वो ज़्यादा बेहतर होते हैं ताकि आलू बहुत अच्छी तरह पक जाते हैं। अब आलूओं को भी डाल के आप प्याज और लहसुन अदरक के पेस्ट के साथ थोड़ा जो है वो इनको पका लें। इनको भी आप दो से तीन मिनट दो से तीन मिनट जो है अच्छी तरह आप इनको हिला लें इसके साथ ताकि अच्छी तरह पक जाए और इनका जो है एसेंस इनके अंदर आ जाए।
और ये देखें मैं आपको जूम करके दिखा रही हूँ ताकि ऐसा हो जाए और थोड़ी थोड़ी देर इन चीज़ों को रेस्ट दे दें और अब हम अपने मसाले डालते हैं। इस मसालों में मैंने डाला है जी नमक, एक चम्मच एक चम्मच लाल मिर्च और आधी चम्मच से भी कम लाइक हल्दी डाली है। और ये मसाले आप डाल के अच्छी तरह मिक्स कर लें इनको और नमक जो है आप अपने अकॉर्डिंगली डाल लीजिएगा। अब इन सब स्पाइसेस को मैंने जो है मिक्स कर दिया है आलू के साथ और अब मैं जो है वो थोड़े बहुत और स्पाइसेस डालूँगी। क्रश चिलीज़ डाल रही हूँ मैं। क्रश चिलीज़ जो है वो हाफ़ टी स्पून डालना है। चिलीज़ एंड नेक्स्ट जो है हम एक और मसाला डालेंगे which is the cumin powder like ज़ीरे का पाउडर होता है वो डालेंगे half teaspoon almost and then हम जो है अब इनको मिक्स कर दें। आप अगर और स्पाइसी बनाना चाहते हैं और और मसाला डालना चाहते हैं तो आप डाल सकते हैं, ठीक है? और मुझे यही पसंद है तो इसलिए मैंने बस इतने ही डाले हैं। अब इस, अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ कलौंजी हाफ़ टी स्पून और ये भी आप ऐड कर सकते हैं, इट्स ऑप्शनल, अगर आपको नहीं पसंद तो ना कीजिए। और काफ़ी अच्छा टेस्ट आ जाता है इसको ऐड करने से। और इसको अब हमने अच्छी तरह मिक्स करना है ताकि जो है सारी चीज़ें, सारी स्पाइसेस एक दूसरे के साथ मिक्स हो जाएं। अब हमने मिक्स करने के बाद इसको थोड़ा सा रेस्ट देना है ताकि ये आराम से जो है थोड़ा पक जाए। अब मैं आपको जूम करके दिखा रही हूँ, ये देखें कितना अच्छा बन रहा है आलू और लुक कितनी प्यारी आ रही है आलूओं की। और जो है वो उसके साथ हमने जितने भी स्पाइसेस डाले हैं उसकी। अब हम इस अब हम इसमें डालेंगे जी टमाटर, हाफ़ काट के दो बड़े बड़े टमाटर डालेंगे, उनको इस तरह आप रख देंगे हाफ़। और इस दौरान हम थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं, बिल्कुल like three to four tablespoon. फिर आप इसको ढक के कवर करके आराम से रख दीजिएगा। और आपकी आंच इधर हल्की ही होनी चाहिए, लाइक लो होनी चाहिए, नॉट हाई नहीं होनी चाहिए। हाई होगी तो आपका सालन जो है वो जल सकता है। सो यहाँ पे आप जो है वो आंच जो है अपनी लो कर दें। मैं मैंने भी स्टोव को जो है वो ऑलमोस्ट थ्री पे कर दिया था ताकि आराम आराम से पकते रहें। और उसी दौरान मैंने बाहर देखा तो इतना प्यारा मौसम हो रहा था, हवा चल रही थी और uk में पिछले कुछ हफ्तों से बहुत गर्मी थी, लेकिन अब जो है वो काफ़ी अच्छी ठंड आ गई है, लाइक बहुत ज़्यादा वाली ठंड आ गई है अब लिटरली। तकरीबन आठ से दस मिनट के बाद मैंने जो है वो अपना कवर उठाया और फिर ये जो टमाटर है उनकी जो ऊपर वाली स्किन है इसको रिमूव कर दिया एक एक करके, और ताकि ताकि अच्छी तरह सालन में मिक्स हो जाए और एक प्यूरी टाइप का बना दें। बहुत ही नरम हुए होते हैं और बहुत ही आराम से जो है इनकी ऊपर वाली लेयर उतर जाती है। अब लेयर उतारने के बाद आप।
अब अच्छी तरह जो है लेयर रिमूव करने के बाद आप जो है इन टमाटरों को अपने सालन के अंदर मिक्स कर लें और इसको फोर्क की मदद से भी कर सकते हैं आप, या इसी अपने स्पैचुला से ही कर लें तो ज़्यादा बेहतर है। और फिर इसको अच्छी तरह मिक्स कर लें अपने आलूओं के साथ टमाटरों को। मिक्स करने के बाद जो है आपने देखना है कि आलू कितने गल गए हैं, गले हैं कि नहीं, और फिर इसको दो चार मिनट के लिए और रहने दें ताकि अच्छी तरह एक दूसरे में मिक्स हो जाएं। और इनको अच्छी तरह मिक्स कर लें। और अब देखें कि इनको थोड़ा रेस्ट दे दें और आप इसको ढक भी सकते हैं। देखिए कितना अच्छी तरह पकने लग गए। बस ये तीन से चार मिनट और लेगा और ये बहुत ही अच्छी तरह एक दूसरे में पक कर मिक्स हो जाए। अच्छा, ये मैं दही डाल रही थी जो कि ऑप्शन है बिल्कुल, अगर आपको पसंद है तो you can add it, otherwise you अच्छी तरह मिक्स करके दही के साथ बस इसको पाँच मिनट के लिए दम पे दे दें और फिर आप अच्छी तरह तैयार हो गया है।
और ये देखें।
और ये था मेरा फाइनल लुक ऑफ aloo ki bhujia। आप इसमें अंडा भी डाल सकते हैं, कुछ लोग अंडा पसंद करते हैं, अंडा डाल दें, बच्चों को भी अच्छा लगता है और ये बहुत ही मज़े का बनता है। रमज़ान में जो है ये लोग ज़्यादातर खाते हैं सहरी में, और, और इसको ज़रूर आप ट्राई करें क्योंकि बहुत मज़े का बनता है। और।
ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि कैसा बना आपका। और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। Thank you so much. Okay, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।